देखिए, इस वीडियो में हम एक क्वेश्चन करने जा रहे हैं Number of 1 Bits. इनपुट में हमें एक डेसिमल नंबर दिया जाएगा, हमें उसकी बाइनरी निकालनी है और चेक करना है कि उसकी बाइनरी में कितनी Number of 1 Bits हैं। ठीक है, कंस्ट्रेंट क्या गिवन है? कंस्ट्रेंट गिवन है कि भाई उस डेसिमल नंबर की जो बाइनरी आएगी वो 32 लेंथ की होगी। जैसे कि मेरे पास 8 लिखा हुआ है तो इसकी बाइनरी ये है, ठीक है, 1011, तो इसमें नंबर ऑफ बिट्स 1 कितनी है? 3 है। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा क्योंकि 32 लेंथ की है तो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट अगर 1 आती है तो वो नेगेटिव नंबर्स भी इंक्लूड करेंगे उसमें। ठीक है, अब नेगेटिव नंबर्स भी इंक्लूड करने जा रहे हैं तो लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट मत कीजिएगा क्योंकि उसमें उल्टे सीधे रिजल्ट आते हैं। तो एग्जाम्पल लेके बताता हूँ। देखिए n is equal to 11 मान लेते हैं और उसके मैं प्रिंट कराने जा रहा हूँ बाइनरी स्ट्रिंग। ठीक है, रन करते हैं एज जावा एप्लीकेशन 1011 आ गया। ठीक है, इसको कॉपी कर लेते हैं 1011 को। N is equal to 11 की बाइनरी है 1011। तीन अप्रोच है। पहली अप्रोच क्या है कि इसको बाइनरी स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर लो, ठीक है, और फिर इसी में लूप लगा दो, चेक कर लो हर कैरेक्टर को कि वो 1 के बराबर है या नहीं है, लूप लगा के। ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा बेसिक अप्रोच हो जाएगी, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। हमें इस्तेमाल करने हैं बिटवाइज ऑपरेटर, क्योंकि बिटवाइज ऑपरेटर जो होते हैं वो फास्ट होते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अप्रोच वन, अप्रोच वन में देखिए क्या करेंगे। अप्रोच वन में हमारे पास लिखा है 1011। अप्रोच वन में हम बारी बारी से हर बिट को चेक करेंगे क्या कि वो 1 है या नहीं है। अच्छा, अब लूप हमें लगाना नहीं है स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके, तो कैसे हम कर सकते हैं चेक कि हर एक बिट 1 है या नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या गिवन है। क्वेश्चन में गिवन है कि 32 लेंथ होगी हमारी बाइनरी स्ट्रिंग की नंबर की। ठीक है, तो नंबर एन दिया जाएगा हमें और उसकी जो बाइनरी होगी उसकी लेंथ 32 होगी। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अभी जो मेरे पास 11 नंबर दिया गया है उसमें उसकी लेंथ 4 है। ठीक है, तो देखो मैं यहाँ पे कुछ चीज़ पेस्ट करता हूँ। ठीक है, 4 बाइनरी स्ट्रिंग है तो 4 केस मैंने लिख दिए हैं यहाँ पे। इसमें ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। इसमें मैं 1 को खिसका रहा हूँ लेफ्ट में, 1 को खिसका रहा हूँ लेफ्ट में, और मैं क्या करूँगा, हर एक नंबर का इनमें जो है, हर 4 नंबर जो हैं ये, इनका बारी बारी से अपने गिवन नंबर के साथ एंड कराऊंगा, ऐसे 0 0 0 1 ऐसे। ठीक है, अपने गिवन नंबर का एंड कराऊंगा इन चारों के साथ। ठीक है, और चेक कराऊंगा कि ये नंबर जो है वो 0 है या नहीं है। ठीक है, 0 है या नहीं है। क्यों कर रहे हैं ऐसा? नंबर गिवन ये है मेरे पास। ठीक है, मेरे को चेक करना है ये वाली बिट 1 है या नहीं है, तो मैं सारे बिट्स एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लेता हूँ, बोल देता हूँ हेल्पर है, हेल्पर, ये क्या है हेल्पर। ठीक है, तो एन एंड हेल्पर कराऊंगा मैं, एन एंड हेल्पर कराऊंगा। ठीक है, तो हेल्पर में मुझे जोन से बिट चेक करनी है कि भाई वो 1 है या नहीं है, हेल्पर में मैं वो 1 कर दूंगा।
क्यों? देखेगा क्यों? देखो हेल्पर में इस समय क्या है, ये वाली बिट वन है, तो यानी कि नंबर में पहले बिट ही चेक करूंगा मैं कि वो वन है या नहीं है। क्यों? क्योंकि बाकी की तो ज़ीरो हो जाएंगी, क्योंकि ये भी ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है, और वन एंड वन कर दूंगा मैं फिर लास्ट में। अगर वो वन आ जाता है, इसका मतलब है हाँ हेल्पर कामयाब हो गया है। जो बिट हेल्पर के अंदर वन है वही बिट हमारे ओरिजिनल नंबर के अंदर भी वन है। फिर से एक बार दूसरे एग्जाम्पल में, हेल्पर में दूसरी बिट वन है और सारी ज़ीरो है, तो आंसर जो आएगा, आंसर क्या आएगा, आंसर ये आएगा ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो। जो हेल्पर में बिट वन है वो चेक करेगा कि एन में वही बिट वन है या नहीं है, ठीक है। तो और सारी बिट जो हो जाएंगी वो ज़ीरो हो जाएंगी, क्योंकि एंड कर रहे हैं हम, सिर्फ ये वन रह जाएगी, ठीक है। तीसरा एग्जाम्पल, हेल्पर में जो बिट वन है वो चेक करने जाएगा कि वही बिट थर्ड बिट वन है या नहीं है। तो देखो बाकी के तो सब ज़ीरो हो ही जाएंगे, zero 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 one one one, तो बाकी के तो ज़ीरो हो ही जाएंगे। इनका इनके साथ एंड होगा तो भी ज़ीरो हो जाएगा, इस ज़ीरो का इस वन के साथ एंड होगा तो भी ज़ीरो हो जाएगा। लेकिन हेल्पर में जो वन है वो यहाँ पे अब ज़ीरो है, इसका मतलब क्या है कि इसका आंसर क्या आएगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो। समझ रहे हो? आखिरी में क्या आ जाएगा, वो चेक करेगा हेल्पर में जो वन है वो एन में भी वन है या नहीं है, हाँ है, ठीक है, तो वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब हेल्पर एंड एन ज़ीरो नहीं आता है तो मैं अपना काउंटर बना दूंगा एक, उसको प्लस करता जाऊंगा और लास्ट में उस काउंटर को रिटर्न कर दूंगा। समझ रहे हो बात को? सिर्फ और सिर्फ उस केस में ज़ीरो आएगा जब हेल्पर बिट कामयाब नहीं होगी। कहने का मतलब हेल्पर बिट का कोई काम नहीं होगा। हेल्पर बिट जो है हमारी, हेल्पर बिट में जब वन उस पोजीशन पे आएगा जिस पोजीशन पे हमारे एन पे ज़ीरो पड़ा होगा। समझ रहे हो बात को? तो लिखते हैं इस कोड को। अब देखो यहाँ पे चार केस थे, ठीक है, क्योंकि चार लेंथ है हमारी बाइनरी की, लेकिन हमारे केस में कितने हैं, बत्तीस होंगे, बत्तीस, क्योंकि इसमें क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। लिखता हूँ अभी एक मिनट दो, बत्तीस, ठीक है, बत्तीस बार लूप चलाएंगे, ठीक है। ये कितनी बार चल रहा है, बत्तीस बार लूप चल रहा है, वन से बत्तीस तक, ठीक है। और एक ले लेते हैं हेल्पर, वन ले लेते हैं, यहाँ से स्टार्ट करना है और उसको खिसकाते हुए जाना है, ठीक है। कैसे खिसकाते हैं, helper is equal to helper left में खिसका दो, लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर, और चेक कर लो इफ Helper and n is not equal to zero, zero नहीं है अगर, तो रिजल्ट जो है हमारा वो प्लस प्लस कर दो, ठीक है, और लास्ट में जाके उसको प्रिंट करा देना है रिजल्ट को, ठीक है। सेव करते हैं, इसको हटाते हैं और कॉपी करके leetcode पे जाते हैं, पेस्ट करते हैं, चलाते हैं भाई, चलाते हैं, रन करके देखते हैं भाई, तो हाँ भाई एक्सेप्ट हो गया है, ठीक है भाई, हाँ भाई सबमिट भी हो गया है, बहुत ही बेहतरीन, ठीक है। ये थी पहली अप्रोच। दूसरी अप्रोच देखेगा तो भाई सेकंड अप्रोच क्या है? सेकंड अप्रोच बेस्ड है इस प्रॉपर्टी पर कि भाई एंडिंग एन और एंड माइनस वन के एंड से फ्लिप हो जाती है last one bit to zero. Example, example ऐसा समझ नहीं आएगा, एग्जाम्पल से देखो, एन इज इक्वल टू बाईस दे रखा है मुझे, बहुत बढ़िया। एन की बाइनरी निकाली, एन माइनस वन की बाइनरी निकाली और इन दोनों नंबर्स की यानी कि एन और एन माइनस वन का फिर एंड कर दिया, बिटवाइज एंड, एक एंड लगा रखा है बिटवाइज एंड, ठीक है। रन एज जावा एप्लीकेशन करते हैं, देखिएगा ये क्या है, एन है, ठीक है, ये क्या है, एन माइनस वन है, और ये क्या है, उन दोनों का एंड है। अब ऑब्जर्वेशन देखिए, प्रॉपर्टी क्या है, एंड करना है मेरे को एन का और एन माइनस वन का, उससे क्या होगा, जो लीस्ट सिग्निफिकेंट वन बिट होगी, लीस्ट सिग्निफिकेंट वन बिट, यानी कि अगर राइट से चलूंगा तो पहला वन जो आएगा वो वन की जगह जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा। राइट से अगर मैं चलूंगा लेफ्ट की तरफ, ठीक है, राइट से चलूंगा लेफ्ट की तरफ, जो पहला वन आएगा, ठीक है, जो पहला वन आएगा वो कन्वर्ट हो जाएगा जीरो में। देख रहे हो वन जो है वो जीरो में कन्वर्ट हो गया है और बाकी का एज इट इज, बाकी का एज इट इज, ठीक है। तो ये क्या है, एन है, ये क्या है, एन माइनस वन है, उन दोनों के एंड से जो रिजल्ट आएगा उसमें क्या होगा, कुछ नहीं होगा, एन ही लिखा होगा बेसिकली वो, लेकिन उसकी जो लीस्ट सिग्निफिकेंट वन बिट होगी, यानी कि राइट से जब लेफ्ट की तरफ चलूंगा जो तो पहली वन बिट आएगी वो कन्वर्ट हो जाएगी जीरो में, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इसका इंफॉर्मेशन का करूं क्या मैं, तो मैं देखो एक लूप चलाऊंगा, एक लूप चलाऊंगा और हर इटरेशन में, क्या बोल रहा हूं, एक बार लूप चलाऊंगा मैं और हर इटरेशन में उसकी लास्ट सिग्निफिकेंट बिट जो है उसको वन करता जाऊंगा। जितनी बार वन होगी उतना ही क्या है, उतनी ही मेरे पास वन बिट होंगी, यानी कि वही आंसर है बेसिकली। फिर से एक बार मैं करूंगा ये ऑपरेशन, मैं करता जाऊंगा बार बार, जितनी बार ये ऑपरेशन हो पा रहा है, ठीक है, उतना ही मेरा आंसर होगा बेसिकली। समझ रहे हो बात को? देखो ये एक बार कर दिया मैंने ऑपरेशन, ठीक है, फिर मैं इसमें ये ऑपरेशन करूंगा, ठीक है, फिर इसमें ऑपरेशन करूंगा तो ये वाली बिट जो है वो गायब हो जाएगी, फिर क्या बचेगा वन और सारी जीरो, फिर से उसका एन माइनस वन के साथ एंड करूंगा तो जो पहली वाली बिट होगी वो जीरो हो जाएगी। यानी कि जितनी बार मैं एंड कर पा रहा हूं एन माइनस वन के साथ और जीरो भी नहीं आ रहा है आंसर, उतना ही मेरा रिजल्ट है। देखो फिर से, while n is not equal to zero, ठीक है, n is equal to n and n minus one, ठीक है, और रिजल्ट प्लस प्लस, बस इतना सा काम है और कुछ नहीं करना हमें।
कॉपी करते हैं, leetcode पे जाके पटक देते हैं इसको, रन करते हैं, हो गया, सबमिट करते हैं, ठीक है भाई, हो गया सबमिट पे, बहुत ही बेहतरीन। तो दो अप्रोच थी, एक अप्रोच में हम क्या कर रहे थे, हर बिट पे जाके चेक कर रहे थे, बत्तीस बिट है ना, हर बत्तीस बिट पे चेक कर रहे हैं जाके कि भाई वो वन है या नहीं है। कैसे करेंगे, एक हेल्पर ले लिया था। हेल्पर क्या है भाई, हेल्पर में मैं जो बिट है वो खिसका रहा हूँ लेफ्ट की तरफ, ठीक है। अच्छा, हेल्पर बिट में एक बार में एक ही वन होगा और जो वन होगा उसी पोजीशन पे वो चेक करने जाएगा ओरिजिनल नंबर पे कि भाई वो वन है या नहीं है। एंड कर देंगे बेसिकली, ठीक है। अगर वो वन होगा तो उनका एंड जीरो नहीं होगा, ठीक है। तो रिजल्ट प्लस कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी अप्रोच क्या है, एन का मैं अगर एन माइनस वन के साथ एंड कर रहा हूं, ठीक है, तो भाई लीस्ट सिग्निफिकेंट वन बिट जो है वो जीरो में कन्वर्ट हो जाती है, एक ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। तो जितनी बार मैं ऑपरेशन कर पा रहा हूं उतना ही मेरा आंसर है। मैं एक बार दिखा देता हूं system dot out dot print L N करके, ठीक है, कि एन की शक्ल कैसी आ रही है। एन की नहीं बल्कि मैं उसके बाइनरी की दिखाता हूँ शक्ल, ठीक है। प्राइवेट स्टैटिक बनाते हैं इसको, मैं कॉल करना चाह रहा हूँ क्योंकि यहाँ से, ठीक है ना, ठीक है, approach to, approach to N, ठीक है, चलाते हैं इसको। देख रहे हो क्या हो रहा है, देखो पहली बार में शक्ल क्या थी, बाईस की ये थी, दूसरी बार में ये रह गई, और फिर तीसरी बार में ये हो गई, और चौथी बार में कंप्लीटली ज़ीरो। क्यों? क्योंकि इस वाले नंबर में लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट जो वन है वो यही खुद है पहली वाली, और वो भी ज़ीरो बन जाएगी, ठीक है। और हमने कंडीशन लगा रखी है while N is not equal to zero. समझ रहे हो बात को? पहली बार में ये ज़ीरो, दूसरी बार में ये ज़ीरो, तीसरी बार में ये ज़ीरो, ठीक है। और हमारा आंसर जो आएगा वो आएगा कितना, तीन। बहुत ही बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आंसर प्रिंट ही नहीं कराया था, ठीक है, आंसर तीन आ गया है। समझ रहे बात को? ठीक है भाई, वीडियो समाप्त।